Hello friends, Reshma multi channel में आपका स्वागत है। आज मैं ये बचे हुए आटे से बहुत ही अच्छा पापड़ बनाने वाली हूँ। तो ये रात का बचा हुआ आटा है तो मैंने इसे फेंका नहीं, इसे मैं पापड़ बनाऊँगी। तो अगर ऐसा आटा हो जिसमें नमक और तेल चाहे अदर भी कोई चीज़ मिलाया हुआ हो, उससे भी पापड़ बन सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसे हम भिगो देते हैं पानी में। तो हमने एक गिलास पानी लिया हुआ है, इसमें हम डाल देंगे पानी को। इतना पानी डालें कि हमारा जो आटा है वो अच्छे से पानी में डूब जाए। तो हम थोड़ा सा इसे प्रेस कर देंगे ताकि ये पानी में डूब जाए इस तरीके से। अब इस पे हम ढक्कन लगा के इसे ढक देंगे और एक घंटे रेस्ट के लिए इसे हम ऐसे ही छोड़ देंगे। तो इसे हम एक घंटे रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं। हमने इस पर ढक दिया। एक घंटा हो चुका है तो मैंने इसका ढक्कन हटा दिया है। अब इसे हम अच्छे से मसल लेते हैं। तो देखिए इस तरीके से बहुत जल्दी ये मतलब हो भी जाता है, बहुत टाइम नहीं लगता। दो तीन मिनट में बिल्कुल अच्छे से ये आटा घुल जाएगा और इसे हम मसल लेते हैं इसी तरीके से। हाँ तो ऐसे हम इसे मसल लेंगे। बहुत ज़्यादा पानी भी नहीं डालना, इसी पानी में हमें मसलना है इसे। तो इस तरीके से हम मसल के इसको तैयार कर लेते हैं। ये देखिए मैंने आटे को अच्छे से मसल लिया है। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से तैयार कर लिया है मैंने। इसमें थोड़ा बहुत जो वो चोकर होता है वो नीचे है, तो इसे हम अच्छे से छान लेते हैं। तो हम इसे कपड़े से छानेंगे। हमने यहाँ एक बर्तन ले लिया, उसके ऊपर ये हम छन्नी रखेंगे, इस टाइप का छन्नी। आप कोई भी छन्नी रख सकते हैं, हम ऐसे ही इसको बनाएंगे। इसके ऊपर हमने ये कॉटन का कपड़ा रख दिया है। अब इसमें हमने जो वो घोल बनाया हुआ आटे का, इसको हम ऐसे डालेंगे। ये देखिए इसी तरह से चम्मच से हिलाते हुए हमें कर लेना है। जो वाइट कलर का मटेरियल वो नीचे चला जाएगा और एक्स्ट्रा जो छिलके ही होते हैं गेहूं के, जिसे चोकर बोला जाता है, वो ऊपर आ जाएगा। तो हम ऐसे करते करते इसे अच्छे से छान लेते हैं। और ध्यान दें कपड़े से ही हमें छानना है, छन्नी से नहीं, क्योंकि उतना बारीक वो नहीं छनेगा। तो हम ऐसे ही कपड़े से फर्स्ट टाइम छानेंगे। देखिए यहाँ जो गेहूं के चोकर हैं वो निकल गए हैं। तो इसको हम पूरा उसी तरह प्रोसेस से हम इसे इस कढ़ाई में छान लेते हैं कपड़े पे। देखिए यहाँ मैंने कपड़े से इसे छान लिया है। अब यहाँ पे एक बार हम छन्नी से छान लेंगे ताकि जो भी कुछ थोड़ा बहुत कण हो वो अच्छे से निकल जाए। तो हम इसे छन्नी से छान लेते हैं। तो हम थोड़ा-थोड़ा करके गिराएंगे और छन्नी से ऐसे छान लेंगे। तो हम सबको छन्नी से अच्छे से छान लेते हैं ताकि जो भी कण हो वो आराम से निकल जाए। देखिए इस टाइप से मैंने छान लिया है। अब इसमें हम ढक्कन लगा के इसे छोड़ देंगे दो घंटे के लिए ऐसे ही। उसके बाद हम आगे का प्रोसेस।
देखिए करेंगे।
फ्रेंड्स दो घंटा हो गया है तो इसका पानी हम छान लेते हैं। तो इस तरीके से हमने एक कटोरी ले लिया है, इसमें हम इसका पानी निकाल लेते हैं। इस तरीके से धीरे-धीरे ऊपर का सारा पानी धीरे-धीरे करके निकाल लेंगे।
देखिए, यहाँ मैंने इससे सारा पानी निकाल लिया है। देख सकते हैं आप, ये पीले कलर का पानी दिख रहा है। तो ये पीले कलर का पानी इसलिए हो जाता कि दो घंटे से आप अधिक इसको रखते हैं तो ये पीला हो जाएगा पानी। अगर आप सिर्फ दो घंटे रखते हैं तो सफ़ेद ही पानी रहेगा। तो मैं इसे थोड़ा ज़्यादा देर तक रखी थी इसलिए ऐसा दिख रहा है। आप दो ही घंटे रखें, दो घंटे में भी या छोड़ भी देंगे उसको कई घंटे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। बहुत अच्छा हमारा पापड़ बनेगा। मैं इसे चम्मच से दिखा रही हूँ, देखिए। तो इसमें कुटा हुआ हम मिर्चा डालेंगे और कुटी हुई काली मिर्च और स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक और इन सबको हम मिक्स कर लेंगे। यहाँ मैंने तीन लाल मिर्च ले लिया है और थोड़ा सा मैंने काली मिर्च लिया है, तो इनको हम कूट लेते हैं। हमने काली मिर्च और लाल मिर्च को कूट लिया है, तो इसे हम मिला देंगे इसमें। और यहाँ थोड़ा सा हमने नमक लिया है, तो नमक को भी हम मिला देंगे। इन सबको अच्छे से हम मिला लेते हैं। इसमें सोडा वोडा कुछ भी नहीं डालना है। पानी हमारा गर्म हो रहा है, इसमें उबाल आना स्टार्ट हो जाएगा तो पापड़ बनाना हम शुरू करेंगे। हमने घोल को अच्छे से घोल लिया है। ये देखिए, घोल को हमने अच्छे से घोल लिया है। हमने इस टाइप का एक थाली ले लिया है, इसमें हम ऑयल को लगा लेते हैं। तो यहाँ मैंने दो चम्मच ऑयल लिया है, रिफाइंड ऑयल। हम थोड़ा सा इसमें लगा लेंगे। तो हम थाली में अच्छे से ग्रीस कर लेते हैं। यहाँ पे हमने एक प्लास्टिक सीट ले लिया है इस पे पापड़ रखने के लिए। पानी गर्म हो चुका है तो इस पे हम इस टाइप का थाली रख देते हैं। तो हमने थाली को रख दिया है इस कढ़ाई के ऊपर। अब हम पापड़ को बनाएंगे, थोड़ा सा लेंगे और हम पापड़ को बनाएंगे। बहुत आसान है और जल्दी से बन भी जाता है। तो पतला पतला हम पापड़ बना लेते हैं। इस तरीके से आप चाहें तो पूरे थाली में बनाकर उसे काट सकते हैं गिलास से या किसी भी अलग-अलग शेप में। ये बिल्कुल अच्छे से सूख गया है तो इसे हम पलट लेंगे इस थाली को। इस थाली को हम ऐसे कपड़े से पकड़ेंगे और ऐसे उल्टा करके हम इसे तीस सेकेंड तक ही हम ऐसे रखेंगे ताकि पापड़ अच्छे से निकल जाएंगे ऐसे करने से। ये थोड़ा सा ठंडा हो गया तो हम इसे निकाल लेते हैं। ये देखिए, आराम से बिल्कुल निकल जाता है। इसे हम ऐसे पकड़ेंगे और ये देखिए कितना अच्छा हमारा पापड़ बना हुआ है। आप देख सकते हैं, बिल्कुल पतला सा और अच्छा। इसे हम रख देंगे। इसी तरीके से हम सबको निकाल लेंगे। देखिए बहुत ही अच्छा हमारा पापड़ बना हुआ है, पतला सा। खाने में तो बहुत स्वादिष्ट लगता है। इसे आप ज़रूर से इस होली पे बनाइएगा। अब इसे भी हम रख देते हैं। सेम प्रोसेस से मैंने उसी तरीके से यहाँ पापड़ को बना लिया है। मैंने इस थाली में डाल दिया है, आप देख सकते हैं। और एक मिनट तक हम इसे छोड़ेंगे। ये सूखना स्टार्ट हो गया है। जब ये सूख जाएगा तो इस थाली को हम पलट देंगे इसी कढ़ाई में, ताकि भाप से इस साइड का भी पक जाए। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं ये सूखना स्टार्ट हो गया है। तो इसी तरीके से हम सारे पापड़ को बना लेते हैं। बहुत ही इजी है, बहुत आराम से बन जाता है और खाने में बहुत स्वादिष्ट होता है। तो इस होली पे स्पेशली इस चीज़ को आप बनाइएगा, ट्राई करके देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। आप देख सकते हैं ये सूख गया है। तो इसे हम पलट लेते हैं। इस थाली को कपड़े से पकड़ेंगे और हम इसे इस थाली को पलट लेंगे और 30 सेकंड तक इसी तरह हम छोड़ देते हैं। बहुत जल्दी ये सेकंड हो गया है तो हम इसे चेक कर लेते हैं ध्यान से, हाथ ना जले भाप से।
तीस सेकंड हो।
कपड़े के हेल्प से हम इसे पकड़ेंगे और हम ऐसे यहाँ इसे रख देंगे। थोड़ा सा हम रखेंगे ताकि ये ठंडा हो जाए, तब ये आराम से निकल जाएंगे। अब इसे हम चाकू के हेल्प से निकाल लेंगे इस तरीके से। इसी तरीके से हम सबको निकाल लेंगे। ठंडा होने पे ये आराम से निकल जाते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होता इन्हें निकालने में। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा बना हुआ है। तो इन्हें हम प्लास्टिक सीट पे रख देंगे। आप इसे एक बार ट्राई कीजिए, बनाइएगा और खा के हमें बताइएगा कमेंट में आपको ये कैसा लगा। बहुत ही अच्छा है ये पापड़। अब इसे हम धूप में डाल देंगे दो घंटे के लिए। बहुत कड़क धूप है तो ये जल्दी से सूख जाएंगे, एक ही दिन में ये हो जाएगा अच्छे से बिल्कुल सूख के। तब इसे हम तलेंगे। ये देखिए पापड़ हमारा दो घंटे हो चुका है, बिल्कुल अच्छे से सूख गया है और बहुत ही अच्छा बना हुआ है हमारा आटे का पापड़, आप देख सकते हैं, और बिल्कुल अच्छे से सूख गया है। तो इसे हम फ्राई करके दिखाएंगे।
हमने गैस पे ऑयल को रख दिया था, ऑयल बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है और इसमें हमने पापड़ को भी डाल दिया। ये देखिए पापड़ अपने साइज़ से दो गुना हो गया है, बहुत ही अच्छा खिल रहा है पापड़ और खिल के ऊपर आ जा रहा है। तो ये आटे का पापड़ बहुत ही परफेक्ट और अच्छा बना हुआ जिस तरीके से हमने बनाया है। आप एक बार इसको ट्राई कीजिएगा, ये खाने में बहुत ही क्रिस्पी और स्वादिष्ट लगता है। इसे मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ, बहुत अच्छा बना है हमारा पापड़, देखिए आप। ये देखिए पापड़ को हमने तल लिया है। मैं इसकी आवाज़ सुनाती हूँ, बहुत ही क्रिस्पी और स्वादिष्ट और अच्छा हमारा पापड़ आटे का बना हुआ है। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब बटन बिल्कुल फ्री है, ज़रूर से आप सब्सक्राइब करिए ऐसी वीडियो देखने।